उम्मक्रिनाद उम्मक्रिनाद ये भी ना जाने, वो भी ना जाने नै रोके रंग, नै ना जाने मिला जो सक तेरा, उड़ा पतंग तेरा हवावे हो के मलंग चद की कोई रीत ना जाने मैठो मस तेरी फूरी दिवानी शुरा इखरबार मेरा हुवर्णा में तो यी हसन सार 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 मेरा ह किसा है थ्यार लेरा, मख्ला ले मख्ला, है सुखाई पर्पार लेरा, मुख लेरा राष्टे में बाठर बॉस क्या रखाई लेरा, मुंझ में बाठ्राफिक नहीं को सुखाई पहुचेंगे तो काफी देर ठ्रावल कर लिये, और मन्डे है तो आप सब पता है तो दिल्ली का जो ट्राफिक है ना बहुत जाद होता है तो आप फाइनली हम पहुचने वाले हमें मुश्किल से 10 मिनट और लगेंगे और उसके बाद आपको लेके चलेंगे अपुहर की सहर करवाले तो देखिये, Monday का दिन है और इतना जादा ट्राफिक है ना मतलब हम कितनी देड से ट्रावल कर लेकिन पहुच ही नी रहें तो फाइनली अप्टोड़ा सा थाइम पच्छे है हमें अपनी मनजिल पहुचने को पहुचने केस लग रहें? वहाँ रहाँ वहाँ जादू भाया किना टाइम और लगने वाला है? 10 निट वहाँ जादू तो अभी हमें 10 मिनट और वेट करना पड़ेगा और आपको बता दें कि इतनी देर तक हमने जो ट्रावल के है हमारा एक मार्तर सहारात की है प्यारा सा म्यूजिक मतब जुबिन नॉडियान की जो सौंग साना कितने अमेजिंग हैं मुझे बताने की जुलती है तो यह काने ही हमारा सहारात है यहाँ पर फाइनले हमने गुडगाओं में एंट्रे लेली और पुछ ही देर में हम अपकोगर पोच्छने हैं तो फाइनली हम पहुच चुके हैं अपको बाहर का नजारा दिखाते हैं सबसे पहले और फिर आपको अंदर लेकर चलेंगे तो फाइनली हम पहुच चुके क्यासा लग रहा है चल बहुत एक्साइड़ हूं बहुत जादा मुझे और जादा हो रहा है क्योंकि आज मैं अपनी संवादाता से खुदी बात्चीत कर रहे हूं वैसे हम पहुच चुके आपको उधर के नजारा दिखाते हैं आई आपको लेके चलते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यह मेल्स के लिए है और यह वाला जो है फीमेल्स के लिए तो हम इसमें जाकर एंट्री लेते हैं चली आचल तो पहले आचल जाएंगी और अब हम भी चलते तो देखिए सबसे पहले यहां पर जो है चेकिंग होती है और आप देख सकत इसके बाद इन लोगों को अंदर एंट्री मिल रही है तो हम लोग यहां से चलते हैं तो देखिए आप जब एंट्री लेंगे और उसके बाद पहले आपकी चेकिंग होगी और उसके बाद यहां पर आपका टेमप्रेचर चेक किया जाएगा क्योंकि देखिए जो कोरोना है चेकिंग किया है तो हम पास अल्कॉछ मीटर भी है एक सौटे लिमिट्स के अगर नीचे है तभी हम आने देते हैं लैक बिलोव 15 अगर थर्टी एन अबव है या फिफ्टी एन अबव है तो हम उने इस्ट्रिक्ली दियार नॉट अलावड इन फार्ट बहुत ही अच्छी चीज है मतलब जो भी अंदर आ रहा है उसके लिए प्रॉपर चेकिंग जो आप लोगों नहीं बना रखा है तो देखिए आपको कित तरार के टीम पहुची है अप्पू घर और आज हम आपको यहां की सेर करवाएंगे और बताएंगे यहां पर क्या कैसी खास सीज़ें जो अपनी फैमिली और फ्रेंट से साथ एक्स्प्लोर कर सकते हैं तो आईए अंदर चलते हैं तो देखिए एंट्री लेने के बाद सब अगर आपको वेटिंग एरिया में जाना है क्योंकि ग्यारा बजे आप एंट्री के टाइमिंग्स हैं तो उस राइड अगर हम नजा डालें तो वेटिंग एरिया वहां पर है जहां पर एंट्री से पहले यहां पर अराम से बैट कर सकते हैं यहां पर प्रॉपर फैसिलिट पुरी टिकेट के बारे में जब कर लोगर रूम्स कोश्टूमस के बारे में जैसे आप देख सकते है कि यहां पुरी टिकेट के हैं तीन फीट चार फीट और काफी सार इंस्रक्षिंज आपको इस बोर्ड में देखने को मिल सकते हैं ताइमिंग इसकी बफ़े की एक से चार बजे की बीच में यहां पर लुकी द्रॉट की इनकी एक स्कीम है वो इंस्टाग्राम पर चालू होता है और फाइफ लुकी विनर्स को इसका अमांट मिलता है जो लुकी विनर होते है अगर मैं आपको बता दो तो तो 1399 की है वही सीन स्टाट है आचल कैसे वेट करेंगे इतना यहां पर वेटिंग एरे में वेट करेंगे सब लोगों की तरह और क्या सुबा से हम इंतजार करें यहां पर आने का और अभी भी वेट करना पड़ेगा बहुत ही बुरा लग रहा है पर चलो ठीक है रूल्स के हिसाफ से हमें चल यह सारे सवालों के जवाब है हम आपको इस पूरी वीडियो में देंगे तो पूरी वीडियो को देखने के लिए बने रही है तेस्तरार के साथ तो अब हम वेटिंग एरे में जा रहा है खुद भी वेट करने बाकि लोगों की तरह ग्यारा बजने का वेट करेंगे और फि जो कि स्केरी भी होंगे मैंने सुने है यहाँ पर एक राइड है ओम जी उसमें कुछ स्ट्रेट प्लाटफॉर्म में से जमीन हट जाती है और नीचे वो करो कि अब ट्राइब बिल्कुल मैं तो सब कुछ ट्राइब करूं मुझे यह सब बहुत जादा पसंद है बहुत मज ही है शायद तो चलिए थोड़ा सा इंतजार और उसके बाद आने वाला है बहुत सारा मजा तो सर मैं जानना चाहूंगी ओस्टर वाटपार्क में जैसे हम आया अपको घर में तो यहां पर कुछ ओफर्स भी चल रहे हैं ओनलाइन पर अपने पास कपल का ओफर है एंट्री अगर आपको गर्मियों के मौसम में अपको घर आने तो ऑनलाइन जाए वहां से भी अपकेट्स भुक करवा सकते हैं काफी अच्छे ओफर्स है ने उन्हें में बताया है कौपल्स के लिए हैं ग्रुप के लिए हैं तो जरूर यहां पर आईये ओनलाइन चाहिए टिकेट् तो फाइनली इतनी देर महनत करने के बाद टिकेट लेने के बाद हातों पर ये बैंड बनवाने के बाद हम आ गए हैं अप्पु घर में और एंट्री लेते हैं आपको दिखेगा आई लव अप्पु घर क्यासा लग रहा है अचल वेरी एक्साइटिट अगें तो देखे दूप बहुत है शेट लगाना बनता है देखे धूप है आप भी आ रहे तो शेट लाना बिल्कुल भी न भूले और यहां से देखे आपको एंट्री नजर आएगी जो लोग है वो नजर आएंगे तो देखे अब हमने एंट्री कर ली है और हम देख सकते हैं कि यहां पर एक तरह का वेटिंग एरिया बना हुआ है यहां पर हमें काफी सारी शॉप्स मिल जाएंगी जो खाने पीने के लेकर हैं और यहां पर हम देख सकते हैं कितने सुन्दर तरीके से यह पूरा डिजाइन किया गया है और एस्टर अपू घर यहां पर जो है पूरा वेटिंग का एरिया है यहां पर आप ले सकते हैं लॉकर रेंट बेसिस पर कुछ उसकी सिक्योर्टी इसके लाब़ा और सिक्योर्टी आपका रिफंड ने वेटेंगे आपको जो है वो बाइक करने पडेंगे यहां से सुमिंग कॉस्ट्यूम्स तो अगर आप यहां पर आ रहे हैं औ और आपके पास कोई सुमिंग कॉस्टुम पहले से है तो वो लेकर आइए अधर्वाइस आपको यहां पर बाय करना पड़ेगा। यह तो अधर्वी पूरा यहें वाइए पूरा रखिवति को फ्र wykonति करता रखिवाएव। यह तो इस है रखिव। दिस के समय सेपिए लग भंग रखिवाय डायाहिएं केसरे रून इन जिताइप हैㅜ। इसका ध्यान रखे हैं नीट and tidy space पूरा मिंटेन करके चलना है और वो देख सकते हैं आप सामने जो हाँ पर पार्क की एंट्री लिखे हुई है वहाँ पर लिखा हुओ है प्लीज माइंड यॉर हेट क्योंकि वो जो थोड़ा डिस्टेंस है वो शायद आपको थोड़ा दिक्कत कर सकता है लेकिन बहुत अच्छी सराउंडिंग्स आप देखने को मिल सकती है आपको देख सकते हैं आप हमारी जो दोर विपोटर हैं वो भी अपनी लगेज का ख्याल रख रही है यह बहुत इंबॉर्टन बात है अपने लगेज का अपना ख्याल रख रहे हम लोग भी आप आया लगेज का अपना ख्याल रख रहे हैं कुछी टाइम पर पार्क में एंट्री लेंगे और आपको अंदर की पुरे टूर दिखाएंगे कौन सी लाइड यहां पर हैं किती वाटर राइड तो फाइनली हम भी अपना यह जो भारी भरकम सा समान है उसे जारे लॉकर में रखने सर अमारी कीज दे दीजी आप ओके सो फाइनली हमें मिलगी हमारी कीज अब हम चलेंगे अंदर अपना समान रखेंगे चल कर आचल यह आप समाले चाविया आपके बास अच्छी लगती है तो देखिए पर्स यह रहा हमारा समान मतलब हमारी पूरी टीम का समान और अब हम आ गए हैं लॉकर में इस रखन तो देखिए अचल भी वेभी भी विहाइंड़ दा कैमरा है तो 18600 यह रहा फाइनली मिल गया है सो यह रहा हमारा लॉकर इसमें रखेंगे अपना समान आट है चलिए अपना-पना समान रख गयते हैं तो आचल का बैक भी मैं ही रख देती हूं लाहिए आचल तो देखें आचल भी हमारी camera man बनी हुए क्योंकि यहाँ पर लड़को काना loud नहीं था इसलिए आचल को भी responsibility लेनी पड़ी finally हमारा समान रग गया है इसे कर देते हैं lock और अब इसे भूल जाएंगे थोड़े देते लिए चेक कर लेते हैं चेक करना बहुत important होते हैं so finally आप एक को एक चीज और दिखा देती हूँ देखे सबसे जब भी हम कहीं जाते हैं हम focus करते हैं साफ सफाई पर और आचल दिखाएंगे आपको कि यहाँ पर सफाई का खासी ध्यान रखा गया आप देखे कहीं भी आपको कच्रा नजर नहीं आएगा बहुती ज़ादा साफ सुतरी जगा है जो कि बहुत अच्छी है security बहुत अच्छी है तो यहाँ पर changing room आपको मिल जाएगा जब आप अपनी costume लेकर आएंगे तो आप यहाँ पर change कर सकते हैं lockers भी यही पर है समान भी आप यही पर रख सकते हैं अब आपको लेके चलते हैं finally जिस जगह का हम इतने घंडों से इंतजार करें यानि कि हमार लगी तो यह देखिए यहाँ पर आकर आप costume ले सकते हैं अपने लिए सब कुछ यहाँ पर mention किया हुआ है आपको कौन सी लेनी है क्या प्राइस सब कुछ आपको मिल जाएगा एक बार जब जीत उस तरफ दिखा दीजिए कि आपको कौन कौन सी जब कौस्ट्यूम से मिलने अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं आचल आपसी लेने वाली है आपको पसंदो जो कदर आपको पसंदो जो आपका साइज यहाँ पसंद दो आप सबसेल publishers क्याजा पर देख सकते हैं तो फाइनली हम भी अपने लिए कॉस्ट्यूम्स लेने आ गए हैं आचल बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और कंफ्यूज भी लग रही हैं क्योंकि उन्हें पूछा था आपको कौन से चाहिए तो आचल अभी कंफ्यूज है यहां पर आपको काफे सारे जो आप्शन से वो मिल करना पड़ेगा तो हम कर लेंगे जग जीट आप टेंशन मत लिए बिल्कुल चलिया चल देखिया तो जैसा कि आफ्रीन ने कहा तो मेरी चॉइस मानी जाएगी कॉस्ट्यूम में तो मेरी ही चॉइस मानी गई है और मैंने हम दोनों के लिए सेम कॉस्ट्यूम फाइनल कर आ आफ्रीन आप अच्छा लगी मेरी चॉइस आचल आपने चूज किया क्या कह सकते हैं बहुत बढ़िया बहुत जादे अच्छा है थांक्यू आफ्रीन थांक्यू चलिया तो फाइनली अब हम कॉस्ट्यूम चेंज करने जा रहे हैं और आप चेंज करते हैं वाटर पार्क के अंदर तो देखें फाइनली अब हम लोगों ने चेंज कर लिया और आप लोगों को लेकर चलते हैं वाटर पार्क के अंदर इसी के साथ आफ्रीना बताये कितने एक्साइड़ है मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइड़ हो लेकिन देखें बहुत गर्मी और यह बहुत ध यहां पर जो है दीरे भीड लगनी भी स्टार्ट हो गई है काफी सारे लोग हम देख पा रहे हैं जो आ चुक है वाटर पाक के मजे लेने के लिए देख सकते हैं बहुत गरम जमीन है तो आप बिल्कुल यहां पर देख सकते हैं कितनी सुन्दर यहां पर एंट्री इनोंने और देखें फाइनली वी यहां इन वाटर पार्क वाली मस्ती के लिए मैं तो बहुत जादा सूपर एकसाइटेड हूँ हमारे पैर भी साचा दौट जल रहे है तो देखें काफी है और गर्मी में वाटर पार काना किसे नहीं बसंद आपको पसंद होगा तो जरूर आईए जब आपको देखें हम फइनली एंटर कर रहे हैं लगातार और यहां पर यहां पर रिवर भी हमें दिखाई देरी यह इसके साथ जो एं यहां पर देखें रान डांस की आगे से भी है और यहां पे भी है शावर टाइप का एटमास्पिर जो बना हुआ है तो देखिए सबसे पहले आप एंट्री करेंगे आपको यह मिल जाएगा चीक है और उसके बाद हम आगे आएंगे तो यहां पर आपको छोटे-छोटे जो फूड आउटलेट से वह मिल जाएंग काफी सारी जो मस्ती करने की जगह है वो मिल जाएगी और मतलब । जा चेया है चले अगे यह करेंगे और सीदह आपको लिएक्ञे के अन्दर कैसा लग नहीं नहीं-ट भैति बड़िया यह वे पूल आ है दो तो देखिए अभी बढ़िया एक अन्दर जारह है चाहिव मो तो देखें कितिनी जौदधी क्या अपने प्लहली नहीं नहीं यह क्या है तो जिकशेक है अब डर्मार अधर्म डर्म हम अब ही शक्तता कि आप घुचाने हिए क्योंकि इंतलगी द benefici aumento और उसके बाद हम यहां का जो आनंद है बूलेंगे देखिए हमारा दिल तो बहुत जाद हो रहा अभी इन सब चीजों को इंजॉय करने का लेकिन सबसे पहले आपके लिए यह वीडियो बनानी है आपको दिखाना है कि यहां पर कितनी राइट से कौन से सबसे रहे आपको दिख रही होगी जो के यश ने भी हमें बतायता है कि यह क्या था इसमें 91 फीट्स की तकरीबन स्लाइट जो इंडिया की लार्जे स्लाइट में इसको माना जाता है तो देख सकते हैं कितनी जादा यह सीधी है कि कोई भी किसी को भी जाने में डर लगेगा मुझे व बिल्कुल अपना स्ट निकला हो विल्कुल उसे डर नहीं लगता वाटर फाक घूमता रहता है आप सबसे पूछ रहे हैं अपना बताईए ना मैं ओएस्टर आ रही हूँ थर्ड टाइम आरू देख सकते हम फाइनली राइट्स के अंदर जा रहे हैं राइट्स वाले पू लोग है ना आप देख सकते साइट कैमरा जाएगा चुछ लोग है वो काफी जदा इंजॉइ करते हुए आप नजर आ रहे हैं जादा इंपजार नहीं करवाएंगे आपको यश को भेजेंगे आम इन राइट्स पर यश आपको बताएंगे कि इन राइट्स पर जाकर कितन खंडे से पानी में तो देखिए जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि सफाई का बहुत ज्यादा ध्यान रखना होता है कोवीड अभी हमारे बीच में ही है हाला की मामले जरूर कम हुए है तो देखिए सफाई का यहां पर काफी ध्यान रखा गया आप देखिए पानी है बिल्कुल हाईजीनिक है क्रिस्टल क्लियर जिसे कहते हैं साफ आपको आर पार नज़र आएगा इस पानी में आप देखिए बिल्कुल साफ सुतरा पानी है और जो लोग है वो भी एकदम यहां पर एक्टिव नज़र आ रहे हैं जो स्टाफ है यानि कि यहां का व है पांच ने का इंतजार कर रहे है कि वो सके सिर बें गिरे कि अपी डिर शब आई यह अब काफी देर से इंतजार रहे हैं बिलकुल बिलकुल बाटर प्राग में यही सब करना है कि कब पानी समय गी ले रही सूखने का मौका नहीं देना अपने आपको तो देखिये यहाँ और आप यश जो है मज़ा लेंगे या ओए ओके तो अभी यश जब आएंगे तो उनसे पूचेंगे कैसा था यश तरफ से पानी आ गया उपर से पताना चले कहां से पानी आ गया और कभ अपनी चपेट में ले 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 मज़ाया बहुत ज्यादा चलिए अब कॉंसी राइड अगली अगली सबसे हाइस चलिए जल्दी जाहिए और हमें बताइए कैसा है बिल्कुल बिल्कुल कैसा लगा सेफ था या नहीं था क्योंकि एसे जगाहों पर सेफ्टी सबसे आदा इंपोर्टन होती है देखें किना मजा आ रहा है मुझे तो देखकर बहुत मजा रहा है यश कैसा था बहुत काफी सेफ था और एक जो एक्साइटिंग क्रियेट होता है जो पूरी केव की टाइक आपको एक व्यू मिलता है और आखरी में सब पानी वेखते है तो वह देखने हाला है अगर आप यहां पर आ रहा है तो यहां लिट तो अगर आपने ट्राइन नही के अंदर और लोग पर उनसे भी पूछेंगे कि उन्हें कैसा लग रहा है तो देखें यह है हमारा वेफ पूल जो हो जो वाटर पार्क से सबसे खास चीज होती है यहां पर लोग जो है बीच जैसा मज़ा लेते हैं यहां यहां पर जो हर 10-15 मिनट में वेफ जाती है जो ब बनाया ही इस तरीके से गया है कि समुधर वाली फील आए लोगों को अगर हम देखें तो वहां पर फीट के हिसाब से भी जहां पर हम खड़े है वो शालो एंड है अगर हम आगे जाएंगे तो वो डीपेंड होगा वहां पर डूबने का डर रहेगा यहां पर क्रूस का भी है पूरे वेव पूल के भीच में बनाया एक रेस्टोरेंट किया है खाने पीने के लिए आपको यह बहुत आगे एक अट्रेक्शन पॉइंट आप क्या सकते हैं आप जिसे देख सकते हैं कि हम लोग आगे बढ़ता जा रहे हैं तो हम देख सकते कि पानी भी बढ़ता जा है चोटा से कॉर्ण जहां पर लोग जो थक जाएं धूप में खेल खेल कर जैसे अचल थक गई है मैं नहीं थकी आफ्रीन तो यह कि हां पर सोड़ा है और आम से अपने रिफ्रेश कीजिए कहां पर जा रहे हैं अब हम जा रहे हैं स्लीपिंग रिवर में इससे पहले मैं व पांच्वी फीट तक में वा गया तो उन्होंने बताए कि 12 सी तीन है आप पर वेव की टाइमिंग वेव पूल की ठीक है वेव पूल में भी आपको लेकर चलेंगे वेव का वेट रहेगा इतने हम आपको लेकर जा रहे हैं स्लीपिंग रिवर में देखते हैं वो क्या है त तो एक में ही फैटेंगे क्योंकि आज हमने ट्वेइनिंग भी करी है तो बनता है वही इतना दो बनता है तो चले आचल कैसा लग रहा है आपरीं बहुत मसा रहा है जगजीत को चिड़ते हुए देखते हुए मुझे यो तो पूरी तेस तरार के टीम इस वाक्त अपको घर सेर करते हुए मुझे बस इतना डर लग रहा है कि हम किर रहा जाया आच है सबसे पहले आप जगजीत को दिखाए एक बार जगजीत आप अभी आभी तो बड़े गुस्से में थे आप क्या हो गया आपको थोड़ा पूद गुस्से में था पहले अब ठीक है थोड़ा पान और आपको एक जवाली राइट का लुफ्त उठाने और आपको भी दिखाएंगे किना मजा आपको आगे की बात जो है यह पताएंगे के हमें कितना मजा है इंगे हम से पूछेंगे आप अब जवाब देंगे बहुत अच्छी तरीके से लाइट एंजॉई करके आए रहें दोनों तो पूस्ते इन से क्या एक्सपीरेंस था और किया कितनी सेफ है यह राइट बहुत एक्साइटिंग था स्टार्टिंग में मैं तो छोटी सी राइड है बहुत मजा आपको कितना मजा आया बहुत मजा आ अब मुझे मन करें दूसरी वाली भी ट्राइक करने का मैं जारी दूसरी अब ब्लू आले पे आपके है यह देखिए मैं स्वक्स जो स्नेक की लाइट उसके अंदर बैट क्या आपको जानकारी दे रहा हूं यह जो सामने मेरे ब्लू राइड है अब इसमें से आएंगे हमा जाल यह दूब लेकर जारहे हैं हम लोग दो राइड है जो डू अली जो डेख सकते उसमें निख लेंगी वेट करते हैं यहां पर देखते हैं क्या होता है भाई कितना मज़ा है यहां से निकल के तुम वह करो एक नमबर चौती वार जाने का यह जो राइड है यहां पर कोई कम से कम तीन से चार बार जाता फिर भी उसमें मन नहीं भरता है ट्यूप सजा जाता है इस राइड में अब वेट करते उनका आने का देखते हैं कि अब देख नहीं आप जैसे अभी तक आचुकी है पूस्तें से कितना मज़ा आया बहुत मज़ा आया बहुत जादा उपर दुए इंस्ट्रक्शन्स प्रॉपर दे के भेज रहे हैं उन्हें में बताया किस तरह से बॉड़ी पोस्टर पीछे रखने हमें लेकिन बहुत ही म बहुत मज़ा आया इतना अंदर वाले में में अब जब नीचे आओगे आपको मज़ा जाए लिट्रली इतना एडवेंच्रिस था बहुत मज़ा आया तो यहां की सबसे जादा फेमस राइड है बताया जाता है कि इंडिया की लॉगेस ट्राइट में से एक में आती है जग को पर मतलब अपने पेरों को फोड़ करके रखना है और अपनी यह जो हाथ है इनको सोल जट्स पर पूरी कोई तरीके से टैस रखना है तो जिससे कि आपकी स्पीड जो है को मैंटेन रही ही पूरी तरह है व्यानि कई तरह के इंस्ट्रक्शन सेफ लगी आपको ही रही है फाइनली याश आगया है और हम देख सकते हैं इसने पैर कोल लिए पूरे इंस्ट्रक्शन्स कराव कैसे रही है बहुत ख़तरनाग रही एक गलती हो गई कि उन्होंने ऐसे का तब मुझे गलती से हाथ खुल गया पूरे तो थोड़ा और रिस्क हो गया लेकिन बहुत अच कि अचल देखे, मैं अची कि सब्सकर अची किया अची मतर थी Glau कोई सब्सकों अची का भ fand i हr दू चार से बटेख सकते हैं आपको अर्मारी करें दांस कर आणाप यहाँ बारिश आपको को भशास नाउले प्र सा करें आँपके स्यरो कर खुल आपके तो देखिए इतनी देर राइट्स लेने के बाद हम बहुत जादा ठक गए और बहुत जादा भूक लग रही क्योंकि हम सुपह बहुत जल दिया आ गए थे बिना नाश्ता किये तो आब सीधे खाने के वहाँ आपको लेके चलते हैं तो यहाँ पर हमें जो भी पसंद है अपनी पसंद के साब से आप भी ले सकते हैं हम भी अपनी पसंद के साब से जो जो हमें लेना है वो हम और करेंगे उसके बाद हमारा जो खाना है डिलिशियस सा पर आपको बताएंगे कि क्या क्हूंच करिए उधकर आपको बताएंगे कि हमने की क्या कैो वो जव Dear करिए तो देहां पर आपको यह पूरा मिल जाएंगा देखने के लिए मैं तो हमने यहां पर और किया आचल और मुझे कोल्ड कॉफी बहुत पसंद है हमारी फेवरेट है तो हमने कोल्ड कॉफी और किया यस ने ओरियो शेक मंगाया था लेकिन वो मिला नहीं तो यस भी फिर हमारी तरह कोल्ड कॉफी से काम चला रहा और जो हमारे कैमरा मैंने वो थोड़े से डिफरेंट उ तो मैं आपको बता रहती है हमारे जो कैमरा मैंने यानि की जग जी सिंग ने ओर के छोले बटूरे थम्स अप और मैं मैं तो आपको पता ही है मैं बहुत कम खाती हूं तो मैंने यह पावभाजी और यह बहले पापड़ी और एक कोल्ल काफी बस इससे अदा मैंने कुछ भी आपको बताती हूं आपको बताती हूं आफरीन को भी बहुत अच्छी लगी तो यहां आपको खाना यानी की ओवर और काफी टेस्टी है अब भी हाँ आएं तो खाना जरूर खाएं हाँ हाँ पर यह बड़ी नोसार ब्रेकिंदें अब्रीबड़ी नोसाइं फेकिने अब्रीबड़ी नोस्मार्ट वेकिना यह शी एच्छी नहां में में मिस्टेक्ष बना तो देखिए तेसरार की टीम ने आज आपको जो है अपुघर की पूरी सैर करवाई है वी होप कि आपको यह पूर अच्छा लगा हो देखिए अब सारी राइट थमने कर लिया है उसके बाद थोड़ी सी भूक और लग रही है तो मैंने यहाँ पर और की अपने लिए जैसा कि आप सब देख सकते हैं मेरी ड्रेस भी चेंज होगी है मुझे ऐसा एक्सपेक्ट था कि सब ऐसा फॉलो करेंगे लेकिन मैं अकेला ही हूँ याश आपने में गाईडी नहीं कर रहा पताने क्या करते हो गाईडी नहीं करते हो सब बाते सब को नहीं बताई जाती तो जिसके लिए हम आये थे वोता फन वो आपको बहुत जादा मिलेगा साथ ही आपको जो सफाई है उसका काफी जादा यहां पर ध्यान रखा जाएगा खाने पीने की चीजे आपको मिल जाएंगी खाने पीने की चीजे आपको मिल जाएंगी और बाकी की चीजे आपको तो अगर आपको हमारे आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी न बोले अपने दोस्तों के साथ इसे जादा से जादा शेयर करें और यहाँ पर एक बार आना तो जरूर बनता है